वालिवुट की खूबसूरत दुनिया को रोशन बनाने वाले और खुद की बदौलत बहुत बड़ी तरक्की हासिल करने वाले 80s और 90s के इतने सारे सितारे रहे हैं जिरोंने बिना किसी की हेल्प के खुद की महनत से कामयाबी की चरम सीमा को छुआ है इसलिए वो आज किसी अलग पहचान के महताज नहीं है लेकिन दोस्तों खुद की बदौलत सक्सेस्फुल होने वाले आप उन सितारों की बारे में तो सब कुछ अच्छे से जानते हैं पर क्या आप कभी उनके रियल लाइप बच्चों से मिले हैं जो बहुत अच्छे हैं और अपने माता-पिता का बहुत आदर सम्मान करते हैं अगर नहीं तो चलिए 80s और 90s के सितारों के खुबसूरत बच्चों से मिलवाते हैं नमबर पांच टीकु सल्तानिया बड़े पर्दे से लेकर छोटे पर्दे तक अपना दबदबा बनाए रखने वाले अभी नेता टीकु सल्तानिया आज एक खुबसूरत बेटी शिखा सल्तानिया के पिता है जो कि एक एक्ट्रिस है और वीरे दी बैडिंग कूली नंबर वन जैसी फिल्मों में अभी नेकर अपने पिता का नाम रोशन कर चुकी है जिनसे अभी नेता अपनी जान से भी जादा प्यार करते हैं यह भी अपनी का अमेडी धासु एक्टिंग और डायलोग बाजी से मशूर अभी नेता नाना पार्टेकर का एक ही बेटा मलहार पार्टेकर है जो पेशे से एक एक्टर और असिस्टेंट डायरेक्टर है जिन्होंने अपने काम से बहुत सक्सेस्फुल होकर अपने पिता का गर्ब से किया है इसलिए तो अभी नेता नाना पार्टेकर इन पर अपनी जान छिड़कते हैं नमबर तीन बमन इरानी खुद की बदावलत तरक्की हासिल करने वाले फेमस एक्टर बमन इरानी की आज दो लाजवाब बच्चे कायोज रानी और दाने शिरानी है आपको बता दें ज लाजा की अंदास के लिए जाने जाते हैं जिनोंने अजीब दास्तान यंगिस्तान जैसे फिल्मों में काम किया है वह इनके छोटे बेटे दाने शिरानी भी बॉलिवुट के जाने माने एक्टर है जो आज लाइम लाइट से काफी दूर रहते हैं नमबर दो संजे मिश्र धमाल और दिल्वाले जैसे फिल्मों में अपनी कॉमेडी से सभी का मन और अंजन करने वाले अभी नेता संजे मिश्रा के रियल लाइफ चाइल्ड की बात करें तो आपको बता दे कि इनकी पाल मिश्रा और लम्हा मिश्रा दो बेटिया हैं जो की दोनों ही अभी चोटी है और दिखने में काफी क्यूट क्यूट सी नजर आती हैं जिनसे अभी नेता बहुत प्यार करते हैं नमबर एक राजुश्रिवास्तव खुद के दम पर वालिवुट के बैस्ट हासे कराकार बनकर उबरे अभी नेता राजुश्रिवास्तव आज दो बच्चों आयुश्मा के बच्चे सबसे ज्यादा समझदार लगते हैं आप हमें उनका नाम कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी दमदार वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें